मेरी बहन जो है गाय है गाय है तुद्धे आपको बोलना गोशाला मैं बाइन दे मेरे साथ काय को वेजा है प्रणाम करता हूँ कह रहे हैं प्रणाम करता हूँ और हाथ दोनों खुलें हमें पसंद नहीं आया विवाह का अधनी का डंबर किसी को नहीं आ रहा है या शिमारू के नई विडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को दबाना न भूलें सब्सक्राइब। कहाते हैं ऐसमें आपके पहरे आप तो जवहीं रहते हैं लेकिन सबसे बड़ी बात कि आज के जमाने में किसी का स्वागत इस इस उचा के साथ कि इससे बहतर क्या होसता है करोड़ों लोग जिस उत्सा के साहसť हमारे कारेकों का स्वागत करते है मैं आपके लिए कहना चाहता हूँ आपकी महथद के लिए कहना चाहता हूँ वाँ भ épत लेकिन जिन्दिगी में भेलोग बेशर्म किसके भी होते हैं जैसे एक साथ थे के पामकुछ करते नहीं ठीक काम था लिट्ल लिट्ल अडर घर मे पढुआ रहते था उन्प मे अलै ख्राव पढ़े रहतेम लीफिए एक दिन आया घुज्ट्छे में ते जय्याति तुम Ó ते अजयाति हो गर्मे अन्पारावे 30 मैं कपड़ेश मीड़ेश्ट है वह पहंते हो तुम घर का खर्चा मैं नौकरी करके चलाती हूं तो मैं शर्म नहीं आती है बिल्कुल ज़रा सी भी शर्म तो तो दो दो भाई को आनी जी इसी शहर में रहता है कोई मदद नहीं करता है नहीं सुदर्थे ना ऐसे लोग तो उनकी साली जी एक दिन समझाया कि तीजा जी वानौ मेरी बहन जो है गाय है गाय, हम तारीफ में ऐसे ही कहते हैं आज गया है तो जो आपको बोलना गोशा आला में बाइन दे मेरे अधा गाय को वेजाए ऐसे पेशन लोगों का क्या किया जाए एक ही कर सकते हैं काम कि उन्हें आईना दिखा है और साहित्य और कविता हमेशा आईना और दरपन दिखाने का काम करता है वाव भी वाव में जितने कवी आते हैं अपने लिए आपके लिए हमारे लिए समाज के लिए राष्ट के लिए विश्वहित में अपनी कविताय करते हैं इसलिए ताकि हम समाज को आइना दिखा सकें किसीने बहुत ठीक का है कि जहां समाज बोलना बंद कर देता है कभी वहां बोलना प्रारंब करता है और हमारे साथ ऐसे तीन रचनाकार हैं जो अपनी बाते हैं अपनी कविता हैं आपके समक्ष रखेंगे हमारे साथ छांसी साहे देविंद नचकट हैं जो आप लोगों का दिल पहले भी एक बार जीच चुके हैं उनके पास 36 गड़ों के अकल तरा खस्वे से आएं हैं बंसी धर मिश्रा बंसी धर मिश्रा बंसी धर मिश्रा बंसी धर मिश्रा बड़ कवाल के हासे कविर उनके पास जो बैठी हैं पहली बार टेलेविजिन पर आ रही है। जब कोई पहली बार आता है तो आप जानते हैं। मेरे लिए खुशी का कोई पारवार नहीं रहता। संदल अफ्रोज को पहली बार हम पसुत करने जा रहे हैं जो अमिर्थी उत्रदेश के आई हैं। और संदल की खास्यत की है कि लखनों में वो एक स्टाफ नर्स है यानि मरीजों को वो ठीक करती हैं, सेवा करती हैं उनके कवताओं त्वारा समाज की सेवा भी करती हैं। तुम पहले जब बुलाए गए थे आज से दो चार छे महीने पहले तब तुम्हारी मुछे नहीं थी यह अचाना कैसे हो गाई हैं। मैं तब उगा क्यों ली उग तो आती हैं। क्या है भिया मेरी स्रीमती जी ने कहा क्या आप मुछे रख लीचिए अच्छा मैंने कहा आज कल मुछे कौन रखता है मुछे रखने क्या हो जाएगा। तुरों ने कहा हो सकता है सेले जी मुछो कान सूपरी स्टार हो गया ह। दाइए वैफिल मैं सबसे पहले का बलाना चाहता हूँ उस कवी को जो थोड़ा सा नट खट है लेकिन खे कमाल का जासी साय है देविन नट कर जोड़ा तालियों से दोस्तों प्रणाम करता हूँ चार पंतियों से अपनी बात चालू करता हूँ हिंदुस्तानी आदमी जो कहता है वो नहीं करता है कह रहे हैं प्रणाम करता हूँ और आथ दोनों खुले हैं मिया ने पूरा मुर्गा चीतने के बाद कटोरे भर दाल टेट्वा की नीचे सरकाई खाने की ये गंगा जमनी संस्कृती अपनी समझ में नहीं आई हमने का मिया जी कमाल है कमाल माल माल के बाद मैं दाल ये क्या हुगा रहे हैं वे बोले नटखट जी मुर्गा भूंका था उसे दाना चुगा रहती है अट गर्मियों में महमान और महमानों से परिषाए है कैसे कैसे महमान हमारे घरों पे आते हैं कि गर्मी पड़दी जून की आर्ञे को बोलते हैं चून जलो मित्र के घर चले रहता देरादू चलो मित्र के घर चले रहता दहरा दून और रहता दहरा दून सुनो तैयारी कर लो और सब रद्धी सामान पडोसी के घर दर दो सब रद्धी सामान पडोसी के घर दर दो तभी किसी ने काल बैल का बटन दवाया तभी किसी ने काल बैल का बटन दवाया और देखा सा परिवार मित्र मेरे घर आया अच्छा, बहुत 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 देखा सा परिवार मित्र मेरे घर आया हमने जलकर के कहा मित्र आप्टर नून हमने जलकर कर कहा हमने जलकर के कहा मित्र आप्टर नून ऐसी गर्मी में भला छोड़ा देहरा दून ऐसी गर्मी में भला छोड़ा देहरा दून छोड़ा देहरा दून मित्र में भी बताता और मेरे घर पे लगा हुआ आने का ताता और देख देख के उनके रहने की वे सरमी देहरा दून में लागे रे चेननी सी गर्मी देख देख के उनके रहने की वे सर्मी और देहरा दून में लागे रे चेननी सी गर्मी तो परसों विर्दर आ गए इनके रिष्टेदार परसों विर्दर आ गए इनके रिष्टेदार उनकी मिस्ने डाटली इनकी ही सल्वार इनकी ही सल्वार साथ में वारा बच्चे वो घर के सभी खिलोने तोड़े अच्छे-च्छे वो कहने ठकत कविराय कनस्तर कर गए खाली वो बात रूम की बंद कर गए चल तू नाली अलो महल बढ़ गा तो केवल घर में ही नहीं था उनका उत्पात, पुरा महला में हुए जल्दी वे विख्यात, जल्दी वे विख्यात एक की डिस्क काट ली, एक की डिस्क काट ली, और दूजे ने पूरी डिब्भी विख्यात ली, और दूजे ने पूरी डिब्भी विख्यात ली, और जाते जाते भाईया जी उफकार कर गए, और नगत पांसो मेरे नाम उधार कर गए, तो चंद रोज में हो गया उनका जगवे उभार, जो लोग ह मैं नहीं जानते थे उन्हें जानने लगे तो चंद रोज में हो गया उनका जगवेवार उच्छे टुच्छे बन गए उनके पक्के यार उनके पक्के यार छोड़ने पहुंचे टेशन ऐसे जुड़ा हुजूम जैसे जारा है वाइडन ऐसे जुड़ा हुजूम जैसे जार बाइडन और देख ट्रेंड को देख ट्रेंड को भाईया जी की ओज खो गई और वो तो चड़ गए आदी उनकी फोज रह गई तो सीटी मारी रेल ने मेरा दिल घबराए और बिर्दर खिड़की से निकल बोले ओके बाए बोले ओके बाए नमस्ते सबसे कहना नमस्ते सबसे कहना और बच्चों को कल साथ किसी के बिजवा देना और थोड़ा बहुत कष्ट होगा वो हम सहलेंगे और इस टेशन से बच्चों को रिसीव कर लेंगे तो भाईया बिलकुल जूट है ये कलियोगे साहब कैसे कैसे महमान आ रहे हैं कि भाईया बिलकुल जूट है है अतीदी भगवान महमानों के भेश में थे पूरे सैतान महमानों के भेश में थे पूरे सैतान और थे पूरे सैतान काम सब ब्रेक हो गए और बबलू के पापा तब से क्रेक हो गई अरवंडू के बाप क्या बात है देवान दखकर जी ने एक खास शैली में कविता पड़ी जो काका हातरसी जी की शैली एक जमाने में हुआ करती थी काका हातरसी जी को मुझे बताने की जो रपती है कि वो कौन हैं कभी कभी थे नहीं होते उनकी कविता हमेशा जिन्दा रहती और आपने उसी अंदास में वो कहते थे काका कविरा है उस तरह से जो आपने पढ़ा बहुत और कमाल की कविता है अतितियों पे आपने सही का होते है शारत जोशी जीन एक जमाने में लिखा था तो आप ऐसा करो के अतिती भी फस जाए अब ऐसा हुआ हमारे करे का ऐसा अतिती फसा था दो चार दिन में बहुत नुक्सान कर दिया उसने और मोटर साइकल लेकर आता यतनी दूर से अपने गाव से तो जाते वक्त वो जेब में मोटर साइकल की चावी उसने निकाल लेंके लिए जैसे हाठ डाला अब मैं करें नी यार दो बच्चों कुछ देने की जरती है अब उसे दो हजार देने पड़े तरीका होना चाहिए ना अतितियों से निपटने का लेकिन अगर हम गंभीरता से सोचें तो वो जमाना चला गया जब हम आगत का स्वागत किया करते थे घरों में उम्मीद रहती थी कि कब कौन आएगा मुझे अपना बच्चपन याद आता है और ऐसा बच्चपन आज भी होगा कहीं ने कहीं जरूर होगा कि हमारे पास कुछ भी नहीं था बहुत अभाव थे और सोचा भी नहीं जा सकता था कि हम किसी होटल तो छोड़ी धरमशाला में भी ठेरे तो उस जमाने में लोग किसी जगे जाते थे या कई जाने का काम हो जाता था तो लोग अपने रिष्टेदार ढूंते थे रिष्टेदार नहीं मिले तो रिष्टेदारों के रिष्टेदार ढूंते थे महले के किसी आदमी का रिष्टेदार ढूंते थे उसके घर जाकर ठेर जाते थे और जो ठेराता था उसे भी कोई दिकत नहीं होती थी क्योंकि तब हम पूरा मौला एक परिवार होता था और आज एक ही परिवार में कई महले बन गए यह इधर रहता है वो इधर रहता है, वो कहां रहता है किसी को एक दूसरे का पता तो रहता ही नहीं सुरेंद शर्वार जी की एक पंक्ती मुझा आ रहती है और नहीं कहा था कि हमारे सब का पता तो एक होता है लेकिन हमें एक दूसरे का पता नहीं होता है ऐसे में मैं उम्मीद करता हूँ कि जबाना फिर लोटा है और हम आगत का स्वागत करें अथिती घर में आता हुआ अच्छा लगे हमारे घर में छोटे से कमर में हम सब के घरों में रही होगी यह चीज़े छोटे से घर में आट-दस लोग भी चले आते थे तो सब एक साथ बिस्तर लगा के सो जाया करते थे उस आंगन में रजाई पड़ोस से मांग लाते थे घर में महमान आया है रजाई दे दीजिए पुर्सी दे दीजिए टेबल दे दीजिए कोई बुरा नहीं मानता था क्योंकि पुरा समाज ऐसा होता था हमने सुविधाय तो बहुत पाली लेकिन हमने संस्कार और संस्कति को खो दिया है इश्वर करें कि ये फिर से लोट आए और उमीद करें कि हमें हमारी बाहें जो हमेशा है लोगों के स्वागत में फैली हो और इस वर्त हम स्वागत करना चाहते है अकल तारा चातिजगर से आए बंची दर मिश्र का जोड़ा तालिए भाई वाँ भाई वागे इस खुबसूरत मंझ को पड़ाम करता हूं और चार पंक्तियां भी आपको समर्पित करता हूं कि मैं नहीं कहता कि मुझे भरपूर मिला है मैं नहीं कहता कि मुझे भरपूर मिला है पर जितना जरूरी है, जरूर मिला है पर जितना जरूरी है, जरूर मिला है माना की सफर में कोई मुझे जानता नहीं पर रहनुमा हमें मसूर मिला है एक हासी कविता, आपके सबक्ष हमें पसंद नहीं आया विवाह का अधनिक आडंबर किसी को नहीं आ रहा है यार हमें पसंद नहीं आया विवा का अधनिक आडमबर मैंने सोचा मैं तो रचाओंग अपना स्वेंबर यह हुई कॉंफिटेंस वाली बास मैंने सोचा मैं तो रचाओंग अपना स्वेंबर दूसरे दिन सहर भर में बिग्यापन के पोस्टर लगवाए इस खूबसूरत हैंटसम स्मार्ट कभी से विवाकी चुकी होती है आवेदन लाए आवेदन लाए पोस्टर बनाने वाले ने भी अपना हुनर जम के दिखाया था अब मेरे तस्वीर को हालिवुड के सूपरिश्टार की तर खूबसूरत बनाया था खूबसूरत बनाया था दूसरे दिन सहर भर में मज गई होड लड़कियां अवेदन लेके दोड़ने लगी अपने अपने घर का काम छोड पूरे सहर में मज गया कोहराम मैंने अपील किया कि एक घर से एक ही आएगा पूरे इलाके मेरी खूबसूरती के चर्चे थे हर हसीना के हाथ में स्वेंबर वाले परचे थे ये जखकास आइडिया देखका लखन जैसे मित्र भी जलने लगे ये जखकास आइडिया देखका लखन जैसे मित्र भी जलने लगे और हमारे दिवाद में प्लान केव नहीं आया सोच के हाथ मलने लगे है नियतिथि पे सव्ogloंब वाला दीन आया दिल थोड़ा ऊछला थोड़ा घब रहाया जैसे ही मैंने सवफ्त किया प्रवेश पहण के कुर्टा पाइजामा रिताई वाला ड्रेस पहण के कूर्ता पैजामा रिताई वाला ड्रेस लड़कियां मुझे देख के हैरानी से सोचने लगी अरे पोश्टर वाला कमबक्त यही है सोच के माथे पसीना पोचने लगी तभी एक लड़की चिल्लाई तभी एक लड़की चिल्लाई चीटिंग फ्राड धोखा तभी एक लड़की चिल्लाई, चीTING PRAET धोखा, उसके बाद सब ने मिलके मुछे जम के ठोका उसके बाद सब ने मिलके मुछे जम के ठोका, अर काहे कि समेंबर कहा कि सग आई, उसके बाद सामू इक रूप से जम के होने लगी धुनाई सामुईग रूप से जम के होने लगी धुनाई वर माला गले की जगह मेर जिंदा लास पे चढ़ाने लगए और जाते जाते सरथानली सउरूप एक लात लगाने लगा सद्दाजली सवरूप लात लगा कि दो मिनिट के लिए मुझे लगा भीया कि मैं गुजर गया स्वेंबार का भूठ तो तुरंत उतर गया लेकिन मैंने कान पकड़ के कसम खाई कि आगे जब भी स्वेंबर रचाऊंगा आगे जब भी स्वेंबर रचाऊंगा पोस्टर में फोटो अधार कार्ड वाली प्रियत चोटा भाई है इसे पहली बार टेलेविजन पर कुछ समय पहले हम लेके आय थे ढून के और बंसिधर ने उसके बाद से आज तक बड़ी महनत की है और महनत के सुरूप ये इतनी अच्छी कविता लिख रा लेकर आया है और अज तुम जाने जाते हो इनकी एक कव मुझे लगता है बड़ी चतिस गड़ के हर फोन पर होगी वो कविता और वा भाई वा में पढ़ने के बाद बंसिधर सारे देश के हो गए मैं तुम्हें बढ़ा ही देना चाहता हूं बंसिधर इस वाद की और आब हम सुनना चाहते हैं उसे जो पहली बार के हैमरों के साम करती है लगनों मैं लेकर आमें ठीकी रहने वाली है ना मैं उनका संदल अफ्रोज जोरदार कालिए तारीक मतलब अंधेरा तो अंधेरे राश्टे जा रही हूं मैं तारीक रास्तों पे चली जा रही हूं मैं तेरे लिए चराग बनी जा रही हूं मैं जानते, तेरे लिए चराग बनी जा रही हूं मैमीर की गजल हूं, मुझे जानते हो तुम मैमीर की गजल हूं, मुझे जानते हो तुम मैं मीर की घजल हूँ मुझे जानते हो तुम आभी महाबतों से सुनी जा रही हूँ मैं आभी महाबतों से सुनी जा रही हूँ मैं सुनी जा रही हूँ मैं उस बेवफा को दूर से एक बार देखकर एक बार देखकर उस बेवफा को दूर से एक बार देखकर उस बेवफा को दूर से एक बार देखकर इतनी खुशी मिले कि मरी जा रही हूँ मैं राहों की मुश्किलों पे नहीं है मेरी नजर राहों की मुश्किलों पे नहीं है मेरी नजर राहों की मुश्किलों पे नहीं है मेरी नजर मंदिल के जोस्तु जो में चली जा रही हूँ मैं चली जा रही हूँ मैं क्या बात है पहली बात टेलेविजन पर आके ये प्यार पाना ये कम लोगों को नसीब होता है लेकिन आपके माथे पे है मस्तक पर है लिखा हुआ और आप पा रही हैं और आज टेलेविजन के कैमरों के ध्वारा आप सारे देश दुनिया में अच्छा जाएंगी और लोग कहेंगे के उस शायरा को बलाया जाए जिसने कहा था कि तारीक रास्ते पे चली जा रही है क्या पात है बाइए बाप में आगे और जानते हूँ किसका नाम तरहे जी किसका नाम बता रहा हूं मैं मैं इंडूस्तानी आजी आप तमाम लोग जो घर मेठें मैं जानता हूँ आप चाहते हैं कि कुछ दिर और सुना जाए लेकिन ठोड़ा सात इंधार करना पड़ेगा बस यूँ गए और कल ठीक रात 10 मुझे फिर हाजिर होंगे और यहां आप मुझे पाएंगे और मैं कहूंगा वाँ झाल